कुछ यादें आपको याद आ रही है?
म्यूज़िक वीडियो देखने के बाद तो रोज़ मैं प्रे करती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, प्रे करती हूँ कि वो सारी यादें मेरे दिल और दिमाग, मेरे डीएनए में से निकल जाए। मैं एक नई शुरुआत करना चाहती हूँ, लेकिन रोज़ रोती हूँ। लेकिन आज इतना ग्लैमर सजने के बाद मैं अपने आप को संभाल नहीं पाई और ब्लास्ट हो गई, क्योंकि सब कुछ ताज़ा हो गया ना, एक जो मेरे साथ गुजरा पूरा ताज़ा हो गया। प्लीज़ बैठिए। एंड गाना, ओ my God, जब मेरे साथ ये सब चल रहा था, मॉम का हादसा हुआ, ज़िंदगी में सारे हादसे हुए, सडनली एक गाना आया मुझे, आ, मेरे भाई बंसल साहब ने ये गाना भेजा। मैंने कहा अरे भाई ये तो मेरे ऊपर ही गाना, बोलता हाँ तेरे ऊपर ही है। आप यकीन मानिए रातों रात मुदस्सर भाई ने हमको स्टोरी बताई और सलमान, हम लोग रातों रात ये गाना डिसाइड हुआ और हम लोग ने शूट किया। मुझे क्या बताऊं मैं, जो एक साल में मैंने पहले बताया कि एक साल में मेरे साथ आप सोच नहीं सकते, नारी शक्ति, फीमेल वुमेन्स डे ऐसे ही नहीं मनाया जाता। मैंने जो सहा है ना, सिर्फ अपना एक घर बचाने के लिए, अपनी शादीशुदा ज़िंदगी बचाने के लिए, मैं चाहती ना, आप सबसे कह, कह रही हूँ कि मैं चाहती ना तो वो ये सारी बातें मैं नहीं लाती, मुझे नहीं लाना था। इंसान चुपचाप भी अलग-अलग हो सकता है, जो लोग करते हैं, जो बड़े-बड़े सेलिब्रिटी करते हैं। बट मैंने सोचा ठीक है मैं तो चुपचाप चली जाऊंगी, लेकिन फिर उन लड़कियों के साथ क्या होगा जो फिर से मेरे साथ जो खिलवाड़ हुआ। मैं खुदा को बोली मैं क्यों, वाई मी। तो अभी पता चला कि मैं बोल्ड हूँ। जब गीदड़ की मौत आती है तो वो कहाँ जाता है, शहर की तरफ कहते हैं ना। तो वैसे ही मैसूर से उनका यहाँ पे मुंबई में आना, ये जर्नी रहा मेरी लाइफ में आना और ये ब्लास्ट होना। आप यकीन मानिए, खुदा की कसम, मेरी माँ की कसम, वो लड़कियों, जो लड़कियां हैं, जो, जो, जो मेरे हस्बैंड जो, जो अभी जेल में हैं, उन्होंने जो लड़कियों की ज़िंदगियां भाई बर्बाद करी है, उन लड़कियों के आप वीडियोस मैसेजेस देखेंगे, लड़कियां मुझे हाथ पैर जोड़ रही है कि आप ही एक हो, इन्होंने हमें इतना मारा है, कभी एक्सीडेंट करवा दिया, कभी बहुत कुछ करवा दिया, कभी कुछ करवा दिया, कभी ब्लैकमेल किया, ऐसे ऐसे वीडियोस बना बना के। इसमें से दो लड़कियां जो हम हैं, एक ईरानी लड़की जो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, जो मैसूर में है, वो हिम्मत वाली है, मैं उसको सैल्यूट करूँगी, वो सामने आई।
उसने ये भी नहीं सोचा कि मैं कौन कहाँ से आई हूँ, कौन से वीज़ा पर आई हूँ, लेकिन उसके साथ बहुत नाइंसाफ़ी हुई। मैं तो बीवी हूँ, मेरे साथ तो हुई है। इसीलिए तमाम उन लड़कियों की तरफ से मैंने ये केस लड़ा है। हाँ, मैं अपने आप को कहती हूँ कि इस केस में मैं पीड़िता भी हूँ और मैं खुद की वकील भी हूँ, एडवोकेट भी हूँ। मैंने ये केस अपना खुद लड़ा है। मुझे लोगों बहुत सारे कमेंट आए, अरे वो तुम्हारा हस्बैंड है, तुम्हें क्या ज़रूरत, अरे तुम्हारे पे नहीं बीता है ना, मेरे पे बीता है। ये तुम्हारी बेटी के साथ हुआ होता तो तुम बोलते क्या? तुम्हारी बहन के साथ हुआ होता बोलता खुदा ना करे मेरे साथ हुआ है, मैंने झेला है, खुदा ना करे तुम्हारी बहन बेटी के साथ हो, कभी ना हो। इसीलिए मैं मीडिया के सामने इसका असली चेहरा बताने आई कि किसी भी लड़की के साथ ये ना हो। ऐसे ऐसे इन्होंने मुझे मेरे हस्बैंड वाइफ के ऐसे वीडियोस बनाए हैं, इन्होंने मुझे इतना ब्लैकमेल किया इतने एक साल से, मैं बगैर खौफ के बगैर डरे बाहर आई। जो तुमको वीडियो वायरल करना कर दो, मैं नहीं डरती, जो होगा देखा जाएगा। जैसे तुम वीडियो वायरल करोगे, इस दुनिया में कानून तो है ना, पुलिस तो है ना, कहीं ना कहीं एक होप है। वो कानून पुलिस रही बाजू में, तुम्हें मेरे फैंस ही नहीं छोड़ेंगे, देश की जनता तुम्हें नहीं छोड़ेगी। कर दो वीडियो वायरल मेरे, मैं नहीं डरती तुमसे। हाँ, तुमने उन लड़कियों को भी धमकियां दी है, सारी वीडियो वायरल कर दोगे जो तुम बनाते हो। अ, मैसूर में गई थी, वो ईरानी लड़की के वीडियोस में देख के तो मेरे रोंगटे गुज़बम आ गए। मेरे दिल में ना एक जगह पे प्यार था कि कहीं ना कहीं मैं माफ़ कर दूंगी करके, चलो ये बंदे को, मेरे बंदे को। लेकिन उस लड़की का वीडियो देखा, उस लड़की की चोटें देखी ना, उसके साथ उस ईरानी लड़की के साथ अत्याचार देखा पाँच साल का, दिल मेरा मेरे जिस्म में से टूट के नीचे गिर गया। जो मेरे साथ तो अत्याचार हुआ ही था, उस लड़की के साथ हुआ। ओ my God, मैंने बस रोज नमाज में खुदा को मैं यही कहती हूँ, हम तो हमारे दिल से कैसे माफ़ करें बताइए ना। खुदा हमेशा आपके पवित्र किताबों में लिखा है कि अगले बंदे को माफ़ करो, कर देंगे, सिर्फ गलती की होती है ना कर देंगे, लेकिन जिंदगियां बर्बाद करी है। मैं कोशिश कर रही हूँ फिर से उठने की, जीने की। मैं इतनी स्ट्रांग लड़की, उन लड़कियों का क्या हो रहा होगा आप सोच सकते हैं। किसी की बहन है वो, किसी की बेटी है, वो इज्जतदार खानदान वाले लड़के, लड़के खानदान बाहर नहीं आता मीडिया के सामने बोलने के लिए। उन सब की तरफ से मैं आई हूँ। इसलिए जो हमारा ये गाना हुआ इसी पे हुआ, झूठा टाइटल। हाँ, और क्या बोलूँ मैं।
सलमान, जब आपको पता चला आपको ऐसा कोई रोल निभाना है, क्या कुछ आपने प्रिपरेशन किया था? क्योंकि कोई भी व्यक्ति का ऐसा रोल निभाने से पहले कुछ जानना ज़रूरी होता है कि किस तरीके से है। क्या आपने राखी से भी पूरी स्टोरी जानी थी कि क्या है क्या नहीं है?
फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे कॉल आया था शूट से सिर्फ एक रात पहले, एक रात पहले कॉल आया था तकरीबन जब रात को साढ़े ग्यारह बजे होंगे। तो नहीं नहीं, एक रात पहले,
दो रात पहले आया था।
एक रात
एक
एक रात पहले।
एक रात एक रात।
रात पहले आया था मुझे। तो मैं सीधा सेट पर जाके मिला और मैं एक्साइटेड था क्योंकि राखी के साथ में मैं पहले भी काम कर चुका हूँ और मुझे मालूम है बहुत ही कमाल की आर्टिस्ट है, बहुत ही कमाल की, हंड्रेड परसेंट अपना हर बार हर शॉट में ये करती हैं। तो मैं एक्साइटेड तो था ही, लेकिन जब मैं सेट पे गया, जब मुझे मालूम चला और मुझे इनके बारे में, इनकी जो पर्सनल लाइफ है अ, उसके बारे में काफ़ी कुछ पता चल रहा था, मैं देख भी रहा था, सुन भी रहा था, लेकिन मुझे इतने डिटेल्स में नहीं मालूम था। लेकिन जब मैं सेट पे पहुंचा, मुझे राखी ने कुछ डिटेल्स और ज़्यादा बताई, अपनी पर्सनल लाइफ शेयर की, इनका दुख जब देखा तो अपने आप ही मैं उस कैरेक्टर से, जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो उस कैरेक्टर से मैं अपने आप ही कनेक्ट हो गया और मुझे समझ में आने लगा कि क्या चल रहा है।
आपको सारी वीडियोस बताई, पिक्चर्स बताए,
और अगर मैं सच बताऊं तो इस कैरेक्टर को निभाने में मुझे कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करनी हुई। वो इसलिए नहीं करनी हुई है क्योंकि मुदस्सर भाई थे वहाँ पर। मुदस्सर भाई का डायरेक्शन इतना कमाल का था कि इन्होंने बहुत ही अच्छे से हर एक सीन को एक्सप्लेन किया और राखी के मुंह से मैं उनका दुख, उनका दर्द सुन चुका था।
बहुत कमाल का।
तो उस कैरेक्टर को प्ले करने में मुझे सच में मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी है। एक जब आपको अच्छी टीम मिलती है, एक अच्छा प्रोजेक्ट मिलता है, और अभय सर ने जो, जो प्रोडक्शन किया है पूरे सॉन्ग का, वो काबिल तारीफ़ है, क्योंकि इतने कम वक्त में इतना बड़ा गाना बना देना, उसके लिए एक बढ़िया टीम खड़ी कर देना।
देश की जनता एक बार ये गाना देखे, पूरे जे देश की जनता हमारी कितनी, एक बार ये पूरा गाना देखिए,
बिल्कुल बिल्कुल ज़रूर। तो अभय जी ने बहुत ही अच्छे से कमाल से वो काम किया है, क्योंकि इतना बड़ा गाने को करने के लिए इतनी जल्दी जल्दी से तैयारियां कर लेना उतना आसान काम नहीं है। तो all thanks to you sir. और हमारी म्यूज़िक टीम इतनी प्यारी है, इतनी प्यारी टीम है, ये गाना ही इतना प्यारा है क्योंकि मुझे सबसे पहले और कुछ नहीं मालूम था, सबसे पहले मुझे गाना सुना ही गया था।
माइंड ब्लोइंग।
तो जब मैंने गाना सुना तो गाना सुनते ही मुझे अंदर से आवाज़ आई कि ये गाना तो करना चाहिए, इस गाने में अपने आप एक बहुत ही प्यारी सी रूह है इस गाने में, तो इस गाने को मैं मिस नहीं करना चाहता था। और अल्तमश भाई अभी फ़िलहाल हमारे साथ नहीं है, काश होते तो और ज़्यादा मज़ा आता। तो हाँ, इस गाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं की मैंने, बी फ्रेंकली, लेकिन जितना मुझसे टीम था, टीम का साथ था, वो अपने आप ही
नहीं ये बार बार आप नहीं मेहनत क्या नहीं किया, अच्छा मेहनत तो किया आपने, अच्छा काम किया आपने।
शुक्रिया शुक्रिया बहुत। वो है कि एक पूरा एनवायरनमेंट इतना प्यारा था कि काम करना बहुत अच्छा रहा, एक, एक बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस रहा। और राखी के लिए तो मैं हमेशा तालियां बजाता रहूँगा, बहुत कमाल की एक्टर है, बहुत कमाल की आर्टिस्ट है।